ये कि भारत का सम्विधान, धर्म निर्पेक्च सम्विधान है, जिसमें सभी धर्मों की सुरुच्छा की गारंटी है, और सब को बराबर का अधिकार है, सरकार धर्म की आधार पे नहीं चलना चाहिए, बलकि सम्विधान के तहद चलना चाहिए, जिस सम्विधान में कारिप आयोध्या में मंदिर बनाने की जहां पर बात आ रही है तो वहां तो सुप्रीम कोर्ट ने आदे दिया था कि साक्ष के आधार पर मंदिर बनेगी लेकिन जो वहां पर खुदाई हुई तो वहां पर तथागत गौतम बुद्ध जी के उसे निकले तो मैं तो सुप्रीम आयोध्या में तथागत गौतम बुद्ध जी की परतिमास थापित होना चाहिए कभी कहा जा रहा है कि हम भारत की शम्विधान की समिच्छा करेंगे कभी कहा जा रहा है कि हम आरच्छड को समाप्त करेंगे को भी कहा जा रहा है कि भारत की सम्विधान आरच्छड को हम हैसर सामत करेंगे कि रहना ना रहना बराबर होगा ये बराबर अगर इस तरीके से बाते की जा रही है और यहीं नहीं लोग सभा के सामने जंतर मंतर पर भारत के सम्विधान का अपमान किया गया संबिधान मुर्दाबाद का नारा लगा गया अगर सरकार संबिधान का सपत लेकर के लोग सभा में पहुँची है तो संबिधान का प्मान करने वाले लोगों का नागरता आखिर समापत क्यों नहीं किया गया ये कहीं ने कहीं संबिधान के साथ खेलवार किया जा रहा है जिसे बहुजन समाज किसी भी कीमत पर परदास नहीं करेगा और संबिधान आरच्छर को लागो कराने के लिए मैं कहना चाहती हूँ कि अब देश में वही राज करेगा जो बहुजन की बात करेगा और अब संबिधान लागो करो वरना कुर्शी खाली करो अब हमें राम मंदिर नहीं चाहिए बारत का संबिधान चाहिए और आरच्छर चाहिए जिसके लिए बहुजन समाज अंदोरित हो चुका है और बहुजन समाज का दिमाग को डाइवर्ट करने के लिए यह मंदिर मुद्दा लाके खड़ा किये हैं इनके पास अब कोई देश में मुद्दा नहीं है यह राम मंदिर मुद्दा जो दिखा करके और बहुजन समाज को दिवा को डाइवर्ट करना चाहते है लेकिर बहुजन समाज अपने अधिकार सम्मान सुरुचा और संविधान आरच्छर के लिए अंदोलन पे निकल चुका है इनिके मंदिर और मुद्दे से बहुजन समाज भटकने वाला नहीं है उसको संविधान को लागू करने के लिए पहुज़न समाज अंदोलन के लिए चल पड़ा है